Hello everyone, welcome to ExamQuest. इस वीडियो के अंदर हम ट्वेंटी से लेकर 26 नवंबर की इकोनॉमी की क्विक न्यूज़ एनालिसिस करने वाले हैं। इस वीडियो में हम जो भी आपके इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल्स आए थे The Hindu और Indian Express के अंदर, वो सभी के सभी कवर कराए। पिछले हफ्ते में एक टर्म बहुत बारी न्यूज़ के अंदर आई थी, वो थी ग्रीन शिपिंग। तो सबसे पहले हम ग्रीन शिपिंग देखेंगे कि आखिर ये होती क्या है। न्यूज़ एज सच इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इसकी डेफिनेशन होगी। फिर उसके बाद कुछ एडिटोरियल्स आए थे कि इंडिया 2047 तक एक डेवलप्ड कंट्री बनना चाहता है, उसने अपने सामने ये एस्पिरेशन रखी है। तो इंडिया क्या क्या स्टेप्स ले सकता है to become a developed country as well as what are the challenges which India is facing right now. ठीक है, तो हमारा जो सेकंड वो है, इसके अंदर हम तीन चार एडिटोरियल्स को कंबाइन करके आपको एक एनालिसिस देंगे। फिर उसके बाद हम देखेंगे वेव ऑफ और राइट ऑफ के बीच में क्या डिफरेंस है, क्योंकि कुछ न्यूज़ आई थी कि जो इंडियन बैंक्स हैं उन्होंने बहुत सारे लोन्स जो हैं उनको, जो इनके एनपीएस थे उनको राइट ऑफ कर दिया है। तो राइट ऑफ करने में और वेव ऑफ करने में क्या डिफरेंस होता है, राइट ऑफ क्यों करती हैं बैंक्स, उससे उनको क्या बेनिफिट होगा। फिर देखेंगे कि आरबीआई का एक कंसर्न है कि आज की डेट में डिपॉजिट ग्रोथ कम हो चुका है, तो डिपॉजिट ग्रोथ क्यों कम होता है और उससे हमारी इकॉनमी के ऊपर क्या असर होगा, वो हमारी अगली न्यूज़ रहेगी। फिर एक स्कीम न्यूज़ के अंदर थी जो कि उन्नति स्कीम है, which is related to MG NREGA. तो इसके अंदर हम एमजी नरेगा और उन्नति स्कीम दोनों को साथ में कवर करने वाले हैं। फिर आपका petroleum natural gas regulatory body, इसने आपके नेचुरल गैस नॉर्म्स को अमेंड किया था, तो एक तो ये देखना है और इसके साथ साथ हम देखेंगे city gas network, city gas network को भी हम देखेंगे। ओएनडीसी काफ़ी टाइम से न्यूज़ के अंदर चल रहा है। फिर लिथियम, लिथियम के लिए इंडिया ने अपनी एक टीम को अर्जेंटीना में भेजा है। लिथियम की आज की डेट में इंपॉर्टेंस बहुत इंक्रीज हो गई है, क्योंकि हम जो भी आज की डेट में आप प्रोडक्ट्स देखते हैं, चाहे आपके स्मार्टफोन्स हो या फिर कोई भी चीज़ हो, बैटरी उसके अंदर यूज़ होती है और लिथियम जो है उस बैटरी का एक की कंपोनेंट हमें देखने को मिलता है। But India is entirely dependent on other nations for lithium. तो इसीलिए इंडिया की टीम अर्जेंटीना में गई है, क्योंकि लिथियम मेजरली आपका पाया जाता है एबीसी नेशंस के अंदर, अर्जेंटीना, बोलीविया एंड चिले। तो ये वाली जो न्यूज़ है इसको भी देखेंगे। पीडीएफ अगर हमारे लेक्चर की आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो exam quest 247 Telegram channel से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के नीचे एक कमेंट जरूर छोड़ के जाइए। Thank you. चलिए ग्रीन शिपिंग को देखते हैं। ग्रीन शिपिंग से स्टार्ट करते हैं। हमारी ministry of ports, shipping and waterways ने एक नेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को स्टार्ट किया है। ये जो नेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है ये टेरी के साथ मिलके काम करेगा। टेरी क्या है? The energy and resource institute. तो टेरी इस national centre of excellence for green ports and shipping का नॉलेज पार्टनर है और इम्प्लीमेंटेशन पार्टनर है। इसके साथ साथ आपको याद रखना है कि ये जो national centre for green ports and shipping है ये सागरमाला प्रोग्राम के अंडर काम करने वाला है। अब सवाल आता है कि आखिर ग्रीन शिपिंग होती क्या है। आप शिप्स को यूज करते हैं to transport people and goods from one place to another, and whenever you are using any means of communication, any mode of communication, you will be spending some energy and some resources on it.
अब एनर्जी और रिसोर्सेज जो स्पेंड हो रहे हैं, इससे कोई ना कोई आपकी ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशन होगी and this green house gas emission can impact your environment. हम चाहते हैं कि हमारी शिपिंग के थ्रू हम एनवायरनमेंट को कम से कम इम्पैक्ट करें और एनवायरनमेंट के इम्पैक्ट को रिड्यूस करने के लिए we are going to use as less energy and as less resources as possible, और इसको कहा जाता है ग्रीन शिपिंग। ठीक है, तो जब लोगों को और गुड्स को ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है शिप्स के through using minimum resources and energy, तो उसको हम ग्रीन शिपिंग के नाम से जानते हैं। आज की डेट में अगर हम शिपिंग की बात करें तो शिपिंग 10% से भी कम रिन्यूएबल एनर्जी को रिसोर्स की तरह इस्तेमाल करता है। अगर हम रिन्यूएबल एनर्जी को रिसोर्स की तरह ज़्यादा इस्तेमाल करने लगे तो हमारी जो शिपिंग है वो ज़्यादा कार्बन न्यूट्रलिटी की तरफ बढ़ती जाएगी। तो इसीलिए इंडिया ने अपने सामने टारगेट रखा है that we want to increase this renewable energy usage in our shipping industry to up to 60%। ठीक है, और ये रिन्यूएबल एनर्जी शिपिंग में कहाँ से आ सकती है? इधर थ्रू आप, इधर थ्रू विंड और थ्रू सोलर। ठीक है, इन दोनों सोर्सेज से हम रिन्यूएबल एनर्जी ले सकते हैं for shipping industry. Green shipping से जुड़े कुछ इंटरनेशनल अगर हम एफर्ट्स की बात करें तो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ने एक ग्रीन हाउस गैस स्ट्रेटेजी बनाई थी। ठीक है, इसी स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हुए एक पार्टनरशिप हुई थी between government of Norway, government of Norway and International Maritime Organization. ठीक है, इन दोनों की पार्टनरशिप के अंदर इन्होंने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था जिसका नाम है ग्रीन वोयाज, ग्रीन वोयाज 2050। ये जो ग्रीन वोयाज 2050 प्रोजेक्ट है ये इंटरनेशनल लेवल पे शिपिंग को कार्बन न्यूट्रलिटी की तरफ ले जाने के लिए काम करता है। इस प्रोजेक्ट के अंदर आपकी government of Norway and IMO help करती है आपकी जो भी स्मॉल आइलैंड नेशंस हैं, आपके लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जो आपकी डेवलपिंग कंट्रीज हैं, इन सभी को सपोर्ट करती हैं कि वो किस तरह अपनी शिपिंग इंडस्ट्री को जितना ज़्यादा एफिशिएंट हो सके उतना एफिशिएंट बनाए, जितना ज़्यादा ग्रीन हो सके उतना ज़्यादा ग्रीन बनाए। ये आपका ग्रीन वोयाज 2050 2019 के अंदर स्टार्ट किया गया था और इसका भी काम वही है, शिपिंग को जितना हो सके उतना ग्रीन बनाए। अब अगर हम शिपिंग की बात कर ही रहे हैं तो फिर इंडिया का जो एफर्ट है अपनी शिपिंग को एफिशिएंट बनाने का, वो एफर्ट भी देख लेते हैं। 2015 के अंदर इंडिया ने सागरमाला प्रोग्राम को इनिशिएट किया था। इसके पीछे रीज़न ये था कि इंडिया की जो कोस्ट लाइन है it is almost 7500 kilometres long. ठीक है, 7500 किलोमीटर्स लॉन्ग कोस्ट लाइन है और यहाँ पे जो आपके पोर्ट्स हैं, इन पोर्ट से ही इंडिया का जो एक्सपोर्ट है और इम्पोर्ट है वो यहीं से ही होता है। तो अगर हम अपनी लॉजिस्टिक कॉस्ट को इम्प्रूव कर दें by investing in our import, by investing in our port infrastructure, तो उसके बाद हमारा जो एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट है वो थोड़ा सा कम uh, महंगा हो जाएगा, मतलब कि सस्ता हो जाएगा। तो अगर हमारी लॉजिस्टिक कॉस्ट रिड्यूस होती है तो इससे हमारे एक्सपोर्ट ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो जाएंगे क्योंकि एक्सपोर्ट करना आसान हो जाएगा, तो कॉम्पिटिटिवनेस इंडिया की इंक्रीज होगी। तो इसीलिए हमने सागरमाला प्रोग्राम के अंदर पोर्ट्स को पोर्ट्स के ऊपर कुछ काम करना चालू किया। अगर याद रखना चाहें तो आप पांच स्टेप्स याद रख सकते हैं। हम पोर्ट्स को मॉडर्नाइज करना चाहते हैं, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पोर्ट्स हैं उनको मॉडर्नाइज करो और न्यू पोर्ट्स की डेवलपमेंट करो, न्यू पोर्ट्स की डेवलपमेंट करो। इसके साथ साथ पोर्ट्स के साथ कनेक्टिविटी को एनहांस करना है, ठीक है। आपने सिर्फ इस एरिया में जो पोर्ट था उसको डेवलप कर दिया, लेकिन जब तक ये आपके हिंटरलैंड से कनेक्टेड नहीं है तब तक इस पोर्ट्स पे सामान ले जाना और लाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो इसी के लिए हमने कनेक्टिविटी को एनहांस करने की भी बात करी थी। अब क्योंकि पोर्ट्स हमारे एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के साथ डायरेक्टली लिंक्ड हैं, तो अगर हम पोर्ट्स को लिंक कर दें इंडस्ट्रियलाइजेशन के साथ, पोर्ट्स के आसपास आपकी इंडस्ट्रीज को प्रमोट किया जाए, तो उससे हमारे एक्सपोर्ट और इंपोर्ट और भी ज़्यादा इंप्रूव हो सकते हैं। तो आपका तीसरा पॉइंट हो जाएगा port linked, port linked industrialisation, ठीक है। तो इंडस्ट्रीज और पोर्ट्स के बीच में एक तरह से यहीं पे ही आप क्लस्टर बना दीजिए इंडस्ट्रीज का। ये इंडस्ट्रीज यहाँ पे मैन्युफैक्चर कर रही है और यहीं से उनका एक्सपोर्ट हो गया, तो लॉजिस्टिक कॉस्ट अपने आप ही कम हो जाएगी। अब आप किसी भी जगह पे अगर डेवलपमेंट कर रहे हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ इंडस्ट्री को बेनिफिट नहीं दे सकते, you need to also give benefits to the people living around this port. तो यहाँ पे coastal community, coastal community development के ऊपर भी फोकस किया जाएगा। इसके साथ साथ आपकी कोस्टल शिपिंग और इनलैंड वाटरवेज का भी यहाँ पे डेवलपमेंट होगी। तो मेजरली ये चार प्लस में coastal shipping and inland water transport, inland water transport, इन सब चीज़ों के ऊपर फोकस किया जाता है सागरमाला प्रोग्राम के अंदर। एक और चीज़ हमारी मई 2022 के आसपास न्यूज़ के अंदर थी, और वो क्या चीज़ थी, पीएम मोदी ने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया था जिसका नाम है सागर तट समृद्धि योजना। ये जो सागर तट समृद्धि योजना है ये कोस्टल कम्युनिटी की डेवलपमेंट के लिए लॉन्च किया गया था। ये जो इनिशिएटिव था, इस इनिशिएटिव के अंदर इंडिया में ढेर सारे प्रोजेक्ट स्टार्ट किए जाएंगे। ये प्रोजेक्ट्स क्या करेंगे, ये कोस्टल एरिया में इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करेंगे ताकि वहाँ की जो कम्युनिटी है उसको बेनिफिट हो सके। कम्युनिटी के एक तरह से आप इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ को इंक्रीज करने के लिए कोस्टल एरिया के अंदर टूरिज्म को प्रमोट किया जाएगा, टूरिज्म को प्रमोट करेंगे। कोस्टल एरिया में जितना हो सके उतनी इंडस्ट्री लगाएंगे और कोस्टल कम्युनिटी की डेवलपमेंट करेंगे। ये था आपका सागर तट समृद्धि योजना जो कि आपका मई 2022 के आसपास रिलीज किया गया था, ठीक है। तो इस ग्रीन शिपिंग के थ्रू हमने एक इंटरनेशनल एफर्ट देखा था जिसका नाम है ग्रीन वोयाज 2050, और उसके बाद हमने इंडिया के एफर्ट देखे हैं सागरमाला प्रोग्राम और आपका सागर तट समृद्धि योजना। जो हमारी अगली न्यूज़ है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली इस साल के लिए। इंडिया एक डेवलप्ड कंट्री बनना चाहता है 2047 में। इसका ये जो हमने विजन सामने रखा है, ये विजन हमें दिखाई देता है 15 अगस्त की स्पीच पे, जब पीएम मोदी ने पांच प्रण लिए थे।
कि हम 2047 यानी कि इन द नेक्स्ट 25 ईयर्स हम इंडिया को, इंडिया के सामने क्या क्या टारगेट रखना चाहते हैं, क्या क्या वाउज रख रहे हैं। तो उसमें से जो सबसे मेजर हमें दिखाई देता है वो है इंडिया को एक डेवलप्ड नेशन बनाना। अब इस न्यूज़ में जाने से पहले हम कुछ फैक्ट्स को देख लेते हैं कि आखिर आज की डेट में इंडिया कहाँ पे स्टैंड करता है। अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में पर कैपिटा इनकम है अराउंड 2170 डॉलर्स, ठीक है, ये इंडिया की है। अगर मैं इसी को कंपेयर करूं बाकी देशों के साथ, मैं चाइना के साथ अगर इसको कंपेयर करता हूं तो चाइना की per capita income around 11,000 dollars है, ठीक है, इंडिया की 2100 और उनकी 11,000। चाइना से अगर मैं थोड़ा सा और ऊपर बढ़ता हूँ, क्योंकि चाइना भी अभी डेवलप्ड कंट्री नहीं है, वो भी अभी आपके मिडिल इनकम कंट्रीज़ के अंदर आता है। अगर मैं हाई इनकम कंट्रीज़ की बात करूँ, जैसे कि यूएस हो गया, यूएस की around 70,000 dollars per capita income है। अगर मैं इससे भी ऊपर जाऊँ तो नॉर्वे, नॉर्वे के अंदर पर कैपिटा इनकम 80,000 डॉलर्स की हो जाती है। तो इंडिया को अभी बहुत बड़ा रास्ता है जो कि अभी तय करना है, ठीक है। तो ये तो हो गया पर कैपिटा इनकम की बात। अगर मैं बात करूं ग्रोथ रेट की, तो जो एक्सपीरियंस से हमें देखने को मिलता है वो ये है कि चाइना कई डेकेड्स तक डबल डिजिट ग्रोथ में ग्रो करता रहा। जब चाइना की जीडीपी डबल डिजिट ग्रोथ में आगे बढ़ रही थी, उसी के बाद चाइना आज की डेट में 11,000 डॉलर्स की पर कैपिटा इनकम पे पहुंचा है। अगर मैं इंडिया की बात करता हूँ तो इंडिया की हाईएस्ट ग्रोथ रेट हमें 2005 से लेकर 2011 के पीरियड में देखने को मिली थी और इंडिया की ये हाईएस्ट ग्रोथ रेट भी 8.8% की थी। फिर उसके बाद से ग्रोथ के अंदर हमें स्लो डाउन देखने को मिल रहा है, स्पेशली आफ्टर कोविड। कोविड के बाद और अभी जो रशिया यूक्रेन की वॉर चल रही है, इन सब सिचुएशन के बाद आज की डेट में इंडिया का जो शॉर्ट टर्म विजन हो चुका है वो ये है कि इंडिया की ग्रोथ रेट को फिर से स्टेबलाइज करो अराउंड 6.7% टू 7% के आसपास, ठीक है। तो इंडिया के सामने चैलेंजेस बहुत बड़े हैं। अकॉर्डिंग टू एक्सपर्ट्स अगर इंडिया भी डबल डिजिट ग्रोथ में दो डेकेड्स तक, दो डेकेड्स तक ग्रो करेगा तो इंडिया एक डेवलप्ड नेशन बन सकता है। और अगर India double digit, double digit मतलब कि 10% से ज़्यादा में अगर ग्रो करे, अगर इंडिया डबल डिजिट में नहीं ग्रो करता और इंडिया 7% की ग्रोथ रेट दिखाता है आने वाले 20 सालों में, यानी कि दो डेकेड्स तक, तो उस केस में इंडिया डेवलप्ड नेशन के टैग के पास पहुंच पाएगा। तो इंडिया के सामने अभी चैलेंजेस बहुत सारे हैं और बहुत ही लंबा रास्ता है जो इंडिया को तय करना है। Even though India per capita income के अंदर 197 देशों में 142 रैंक पर आता है, यानी कि पर कैपिटा इनकम में बहुत ज़्यादा इंडिया ने डेवलपमेंट नहीं की, प्रोग्रेस नहीं हमें देखने को मिलती है। लेकिन इंडिया के अंदर आज़ादी के बाद से लेके आज तक हमारी लिटरेसी रेट और लाइफ एक्सपेक्टेंसी के अंदर बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। 1951 में लिटरेसी रेट 18.3% था, which became 74.4% in 2018। Life expectancy also increase to 69.7 years, जो कि आज़ादी के टाइम पर एस्टिमेट किया जाता है अराउंड 32 साल थी। आप खुद इमेजिन करिए, आज से 75 साल पहले लोग सिर्फ 32 साल के लिए जीते थे, ठीक है। ये इंडिया की एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी होती थी। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी के अंदर भी हमें काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट देखने को मिलती है। अब हम आर्टिकल की बात करते हैं कि आर्टिकल क्या-क्या चीज़ें डिस्कस करता है। आर्टिकल पहले तो ये डिस्कस करता है कि इंडिया के अंदर डेवलप करने की जो स्ट्रेटजीज हैं वो स्ट्रेटजीज में हमें चेंज देखने को मिलता है। अगर हम 1950 से लेके 1991 के टाइम पीरियड की बात करें तो डेवलपमेंट मॉडल था state led, development model state led था, जिसके अंदर स्टेट जो है वो एक डूअर का काम करता था। बिजनेस के अंदर भी स्टेट अपना रोल प्ले करता था। जो पीएसयूज थे, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स थी, यानी कि सरकारी कंपनियां, सरकारी एंटरप्राइजेस, ये जो पीएसयूज थे इनको इकोनॉमी की कमांडिंग हाइट्स दी गई थी, इनको इकोनॉमी की कमांडिंग हाइट्स दी गई थी। जिन सेक्टर्स के अंदर प्राइवेट सेक्टर को अलाउ किया गया था कि वो अपनी फर्म्स ओपन कर सकते हैं या बिजनेस कर सकते हैं, वहाँ पे भी हमें एक बहुत ही इलेबरेट सिस्टम देखने को मिलता था लाइसेंस कोटा परमिट राज का। लाइसेंस कोटा परमिट राज ने हमारे देश के अंदर एक इंस्पेक्टर राज चालू कर दिया था, जिसकी वजह से प्राइवेट सेक्टर बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं कर पाए। और यही इंस्पेक्टर राज जो है, एक तो इंडिया के अंदर बिजनेस करने को बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट बनाता था, उसके साथ साथ इंडिया के अंदर करप्शन एकदम नीचे के लेवल तक के जो ऑफिशियल्स होते थे वहाँ पे भी करप्शन जो है वो इस लाइसेंस कोटा परमिट राज की वजह से होता था। तो ये तो इंडिया के डोमेस्टिकली हमारे प्राइवेट सेक्टर ग्रो नहीं कर रहा था और हमारी इकोनॉमी की कमांडिंग हाइट्स जो है वो पीएसयू के पास थी, और PSUs were run by bureaucrats. तो पीएसयूज के अंदर भी आपको बहुत ज़्यादा इनएफिशिएंसीज देखने को मिलती हैं, जिसकी वजह से 1989 तक इंडिया के अंदर एक बहुत ही बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस जो है वो हमें स्टार्ट होता हुआ दिखाई देता है। ठीक है, ये इंडिया के अंदर था। इंडिया का बाहर के दुनिया के साथ क्या रिलेशन था उस टाइम पे? इंडिया का, इंडिया एक क्लोज्ड इकोनॉमिक मॉडल को फॉलो करता था, जिसके अंदर इंडिया बाहर के देशों से सामान को अपने देश के अंदर इंपोर्ट करना कम से कम करना चाहता था। इसीलिए इंडिया ने एक पॉलिसी स्टार्ट करी, पॉलिसी थी इंपोर्ट सब्सटीट्यूट, कि हम जो भी सामान बाहर से मंगा रहे हैं हम उस सामान को इंडिया के अंदर ही मैन्युफैक्चर करेंगे। ठीक है, तो इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन का, इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन के अंदर उन्होंने अपनी इकोनॉमी को क्लोज कर रखा था इंडिया ने। लेकिन 1991 के अंदर इंडिया को अपने इस पुराने मॉडल को डिसमेंटल करना पड़ा और 1991 के अंदर इंडिया को अपनी इकोनॉमी को ओपन करना पड़ा, open for trade with other world, other countries. 1991 के अंदर स्टेट के रोल को भी चेंज किया गया, from a doer state became an enabler. State को कहा गया कि आप बिजनेस खुद मत करो, आप ऐसा बिजनेस का क्लाइमेट बनाओ जिसमें प्राइवेट सेक्टर बिजनेस को एफिशिएंटली कर सके, बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के कर सके। इंडिया के अंदर जो लाइसेंस कोटा परमिट राज था, इस लाइसेंस कोटा परमिट राज को डिसमेंटल किया गया। पीएसयूज के अंदर प्राइवेटाइजेशन देखने को मिली, डिसइन्वेस्टमेंट देखने को मिली। जो पीएसयूज लॉस मेकिंग थे उन पीएसयूज को बंद कर दिया गया। तो इससे स्टेट का जो रोल है, स्टेट का रोल पूरी तरह से रीडिफाइन कर दिया गया 1991 के अंदर, और स्टेट जो है अब बिजनेस के अंदर नहीं है। उस टाइम पे एक बहुत ही फेमस सेंटेंस होता था, state has no business to be in business. तो इस मॉडल को फॉलो करते हुए 1991 के बाद से इंडिया ने अपनी इकोनॉमी को डेवलप करने की स्ट्रेटेजी के अंदर चेंज किया। 1991 के बाद से इंडिया ने अपनी जीडीपी के अंदर एक फास्ट पेस पे फास्ट पेस पे इंक्रीज देखा है। इंडिया की हाईएस्ट जो हमें जीडीपी ग्रोथ देखने को मिलती है वो 2005 से लेकर 2011 के बीच में देखने को मिलती है, विच वाज अराउंड 8.8%। और ये वो टाइम पीरियड था जिसमें दुनिया के अंदर एक रिसेशन आया हुआ था। 2008-9 से रिसेशन चालू हो गया था, लेकिन उसके बावजूद भी इंडिया जो है दुनिया में लगभग सबसे तेज़ ग्रो करने वाले देशों में था। 8.8% से वो ग्रो कर रहा था। इंडिया के सामने जो चैलेंजेस हैं उससे पहले हम एक छोटा सा एक डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए, कोविड नाइन्टीन के बाद से जब से ये कोविड पेंडेमिक आया है, हमें ये क्लियर हो चुका है कि इंडिया को ग्रो तो करना ही है, तो उसको ये इंश्योर करना है कि प्राइवेट सेक्टर प्राइवेट सेक्टर को ease of doing business provide की जाए, ताकि वो अपने बिजनेस को आसानी से करता रहे और प्राइवेट सेक्टर इंजन बने हमारी इकोनॉमी का। इसके साथ साथ हमें दूसरी चीज़ जो ध्यान रखनी है वो ये कि लोगों के पास एडिक्वेट सेफ्टी नेट्स होने चाहिए। सेफ्टी नेट्स क्यों? क्योंकि हमारी सोसाइटी में बहुत सारे ऐसे सेक्शन है which are vulnerable. Covid pandemic के बाद से वो अभी तक पूरी तरह से इकोनॉमिकली उसी लेवल पे नहीं आ पाए हैं, इकोनॉमिकली स्टेबल नहीं हो पाए हैं जितना वो पेंडेमिक से पहले थे। तो ये जो सेफ्टी नेट्स हैं, ये सेफ्टी नेट्स कौन प्रोवाइड करेगा? प्राइवेट सेक्टर तो सेफ्टी नेट्स प्रोवाइड नहीं करता, प्राइवेट सेक्टर तो प्रॉफिट के लिए काम करेगा। तो these safety nets have to be provided by state itself. तो स्टेट को सेफ्टी नेट्स प्रोवाइड करने के लिए भी अपना एक्सपेंडिचर करना ही पड़ेगा, स्टेट पूरी तरह से इकोनॉमी से बाहर नहीं जा सकता। ठीक है, अब अगर चैलेंजेस की बात करें तो आज की डेट में सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि post Covid post Covid recovery अभी पूरी तरह से नहीं हो पाई है। ठीक है, कोविड के टाइम पे बहुत ज़्यादा हमारे जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ थी उनको काफ़ी ज़्यादा हार्म पहुंचा था, और वो जब तक पूरी तरह से अपनी उस पर स्टेबल पेस पे नहीं आ जाएंगे, प्री पेंडेमिक स्टेज पे नहीं आ जाएंगे, तब तक थोड़े से इश्यूज रहेंगे। दूसरी चीज़ क्या है, पोस्ट कोविड इश्यूज चल रहे हैं। फिर उसके बाद आपका रशिया यूक्रेन वॉर, हम कोविड के इफेक्ट से बाहर निकल ही रहे थे कि रशिया यूक्रेन वॉर हो गई, which led to increase in prices. हर जगह पे हमें इन्फ्लेशन देखने को मिल रही है, चाहे वो यूएस हो, यूके हो, इंडिया हो, हर जगह इन्फ्लेशन है। ये जो इन्फ्लेशन है this is again harsh on harsh on poorer section. तो इंडिया के अंदर जो वल्नरेबल लोग थे उन्हीं को इन्फ्लेशन की सबसे ज़्यादा मार भी झेलनी पड़ रही है। तो इन्फ्लेशन का एक चैलेंज हमें देखने को मिलता है। तीसरा चैलेंज है कि दुनिया के अंदर जैसे जैसे इन्फ्लेशन इंक्रीज हो रही है, अगर मैं यूएस का एग्जांपल लेके चलता हूँ या फिर कोई भी रैंडम कंट्री ले लेते हैं एक्स वाई जेड, ठीक है। अब इस देश के अंदर इन्फ्लेशन बहुत हाई है। इन्फ्लेशन जब हाई होती है तो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए वहाँ का सेंट्रल बैंक इंटरेस्ट रेट्स को इंक्रीज करता है। सेंट्रल बैंक इंटरेस्ट रेट्स को इंक्रीज करेगा। तो जैसे अगर यूएस का सेंट्रल बैंक इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज करता है तो उस केस में इंडिया के अंदर जो यूएस के लोगों ने पैसा इन्वेस्ट किया था वो अपने पैसे को इंडिया से बाहर ले जाते हैं। तो यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा आउटफ्लो भी देखने को मिलेगा, आउटफ्लो भी देखने को मिलेगा, स्पेशली आपके एफ आई आईज़ का। तो ये भी एक चैलेंज बन रहा है कि इंटरेस्ट रेट जो है वो पूरी दुनिया के अंदर इंक्रीज हो रहे हैं। चौथा, अभी ओ ई सी डी की रिपोर्ट्स आई थी जिसके हिसाब से जो डेवलप्ड नेशंस हैं, डेवलप्ड नेशंस की ग्रोथ के अंदर भी हमें बहुत ज़्यादा स्लो डाउन देखने को मिलेगा। अगर डेवलप्ड नेशंस ग्रो नहीं करेंगे तो इंडिया के जो प्रोडक्ट्स हैं, इंडिया के प्रोडक्ट्स बाहर बेचना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि इंडिया के एक्सपोर्ट के अंदर भी हमें डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। अगर मैं दो तीन दिन पहले की न्यूज़ की बात करूं, आई थिंक फर्स्ट दिसंबर को न्यूज़ आई है कि इंडिया का मैन्युफैक्चरिंग इंडिया का मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर कॉन्ट्रैक्ट किया है पिछले क्वार्टर के अंदर। ठीक है, तो हमें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को दोबारा से रिवाइव करके उसको ग्रोथ की तरफ ले जाने की ज़रूरत है। और इन्हीं सब चैलेंजेस के बीच में एक और चैलेंज अब इंडिया के सामने खड़ा होता जा रहा है। इंडिया क्या पूरी दुनिया के सामने वो चैलेंज खड़ा हो गया, और वो चैलेंज है एनवायरनमेंट का। That we also need to protect the environment. Environment को प्रोटेक्ट करेंगे तो अब डेवलपिंग नेशंस के ऊपर एक दबाव बनाया जा रहा है, और वो दबाव क्या है कि डेवलपिंग नेशंस कम से कम ग्रीन हाउस गैसेस को एमिट करें। जो भी देश डेवलप करता है तो उसकी इंडस्ट्रीज रन करती हैं, उसको ढेर सारा फ्यूल यूज़ करना पड़ता है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। जब भी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी तो उससे ग्रीन हाउस गैसेस प्रोड्यूस होंगी, स्पेशली इंडिया जैसे देशों के अंदर जहाँ पे हमारा जो मेजर सोर्स ऑफ एनर्जी है वो थर्मल पावर प्लांट्स हैं, कोल की बर्निंग से जो कि एनर्जी हम प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये जो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन है इसको कम करने का हमारे ऊपर दबाव बना हुआ है। तो अब हमें ये भी बैलेंस करना होगा कि हमारी सिर्फ डेवलपमेंट ना हो, डेवलपमेंट सस्टेनेबल हो, ठीक है, और एनवायरनमेंट को ज़्यादा हार्म ना करे। तो ये सारे के सारे चैलेंजेस अभी इंडिया के सामने खड़े हैं। ठीक है, अगर आर्टिकल में देखें तो आर्टिकल भी इन्हीं सब चैलेंजेस की बात कर रहा है। फिर उसके बाद देख लेते हैं कि आखिर इंडिया ऐसा क्या कर सकता है जिससे वो डेवलप्ड नेशन बन जाए। पहली चीज़ तो इंडिया को आने वाले 20 सालों में कम से कम सात परसेंट की ग्रोथ रेट दिखानी पड़ेगी, सात परसेंट या उससे ज़्यादा की, तभी हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि इंडिया थोड़ा सा डेवलप्ड कंट्री के आसपास पहुंच पाए। इंडिया को अपने एक्सपोर्ट सेक्टर को और भी स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है, अपने एक्सपोर्ट्स को कॉम्पिटिटिव बनाने की ज़रूरत है। मैन्युफैक्चरिंग को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। तो अभी जैसे हमने देखा दो दिन पहले की जो न्यूज़ थी जिसके अंदर मैन्युफैक्चरिंग में हमें डिक्लाइन, कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल रही है, तो which is also not a very good sign. तो मैन्युफैक्चरिंग को स्ट्रॉन्ग करना है, उसको स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। इंडिया के अंदर हमें जॉब्स क्रिएट करनी है। और इंडिया में देखिए एक आर्टिकल मैं पढ़ रहा था, वो आर्टिकल क्या बात करता है, आर्टिकल कहता है कि इंडिया में ये इशू नहीं है कि इंडिया में जॉब्स नहीं है, इंडिया में इशू ये है कि इंडिया की जो जॉब्स हैं वो कंसंट्रेटेड है अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर, इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर, ऑर्गेनाइज्ड इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर वो देखने को मिल रही हैं। तो जब तक हम अपनी जॉब्स को ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर नहीं लेके आएंगे तब तक लोगों को सेफ्टी नेट्स नहीं मिलेंगे, और सेफ्टी नेट्स नहीं मिलेंगे तो सेफ्टी नेट्स किसको प्रोवाइड करने पड़ेंगे, वो स्टेट को प्रोवाइड करने पड़ेंगे, which is an extra burden on state. ठीक है, और ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर सिर्फ सेफ्टी नेट्स ही नहीं, ऑर्गेनाइज सेक्टर के पास ज़्यादा स्कोप होता है ग्रो करने का, तो इसीलिए हमें ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर ज़्यादा नौकरियां क्रिएट करने की ज़रूरत है।
अच्छा, अब जॉब्स की अगर बात करते हैं तो एक जॉब्स के साथ एक और इशू आप याद रख सकते हैं कि according to various studies around 80% of India's engineers are unemployable. मतलब इंजीनियरिंग कर ली है, इंजीनियरिंग करने के बाद भी दे आर नॉट एम्प्लॉयबल, उनको नौकरी देने लायक नहीं है, उनको अलग से ट्रेनिंग देनी पड़ती है। तो अगर आप किसी इंसान को हायर करना चाहते हैं और आपको लग जाता है कि ये नौकरी देने लायक ही नहीं, क्या आप उसको हायर करेंगे? नहीं करेंगे। अगर आपको लगता है कि किसी इंसान को नौकरी के बाद ट्रेनिंग भी देनी पड़ेगी तो ये कंपनी के ऊपर एक्स्ट्रा बर्डन है, तो आप उसको भी हायर नहीं करेंगे। तो इसीलिए जॉब्स कब क्रिएट होंगी? जॉब्स तब क्रिएट होंगी जब इंडिया का करिकुलम हम इस तरह से डेवलप करेंगे कि एम्प्लॉयबिलिटी के ऊपर ज़्यादा फोकस हो। इंडस्ट्री जिस चीज़ की डिमांड कर रही है, इंडस्ट्री और एजुकेशन के बीच में हमें ये जो मिसमैच है, ये जो गैप है, इस गैप को ख़त्म करना है। इंडस्ट्री की जो डिमांड है, जिस तरह की वो लेबर फोर्स चाहते हैं, उस डिमांड को हमें फुलफिल करना है, ठीक है। इसके लिए इंडिया को स्किल डेवलपमेंट के ऊपर भी खासा ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। आज की डेट में इंडिया फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, लेकिन इसकी पर कैपिटा इनकम काफ़ी ज़्यादा पुअर है। 197 देशों में ये 142 पे आता है, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। एक आर्टिकल जो है वो फायर प्रूफिंग स्ट्रेटेजी के बारे में बात करता है। फायर प्रूफिंग के अंदर वो बात करता है कि इंडिया को पांच एरियाज पे सही से काम करना चाहिए। पांच एरियाज हैं डाइम्स। डाइम्स में है diplomacy, information, military, economics and society. इन पांच एरिया पे इंडिया को काम करना है और इन पांच एरिया में इंडिया डेवलप करेगा तो इंडिया की ग्रोथ हम देख सकते हैं। इसके अंदर ये फायर प्रूफिंग का क्या मतलब है? फायर प्रूफिंग का मतलब है, देखिए दुनिया के अंदर अभी दुनिया भर के क्राइसिस चल रहे हैं। अब इन क्राइसिस से निपटने के लिए अगर हम पहले से अपनी स्ट्रेटेजी बना के रखें कि आने वाले समय के अंदर जो भी क्राइसिस आएंगे तो हम ऑलरेडी तैयार होंगे, वो क्राइसिस हमें अफेक्ट नहीं कर सकते। फायर प्रूफिंग का ये मतलब होता है। तो एक फायर प्रूफिंग होती है और एक फायर फाइटिंग होती है। फायर फाइटिंग के अंदर हम क्या करते हैं कि क्राइसिस आ गया, अब क्राइसिस आने के बाद हम उससे जूझ रहे हैं, लेकिन फायर प्रूफिंग के अंदर हम पहले से ही ये तैयारी करके बैठते हैं कि क्राइसिस आए तो हमके हमारे ऊपर कम से कम असर हो, और अगर असर होता भी है we can recover as quickly as possible. तो इकॉनमी के अंदर अगर हम फायर प्रूफिंग की बात करते हैं तो फायर प्रूफिंग तब होगी जब हम पॉवर्टी से ऑलरेडी बाहर निकल चुके होंगे। तो पॉवर्टी एलिवेशन के ऊपर हमें ध्यान देना है। हमें जॉब्स क्रिएशन चाहिए, जॉब्स क्रिएशन के लिए हमें यूनिवर्सल एजुकेशन और हेल्थ केयर प्रोवाइड करना पड़ेगा। और इसके साथ साथ हमें ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के जो बाकी पैरामीटर्स हैं, जैसे आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हो गया, पर कैपिटा इनकम हो गया, वो सारे के सारे पैरामीटर्स पे हमें ऑलरेडी काम करना चालू करना है, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा आर्टिकल था कि इंडिया 2047 में डेवलप बन पाएगा या नहीं बन पाएगा, क्या-क्या चैलेंजेस इसके सामने हैं। इसके साथ साथ आपका फायर प्रूफिंग का एक बहुत ही बड़ा आर्टिकल है जिसमें डिप्लोमेसी, इंफॉर्मेशन, मिलिट्री, इकोनॉमिक्स सब के बारे में कुछ कुछ बात की गई है, सोसाइटी के बारे में भी। तो अगर आप चाहते हैं कि उसके ऊपर आपको एक सेपरेट वीडियो प्रोवाइड की जाए, क्योंकि वो आपके मेंस में बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है, तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं उसके ऊपर एक फिर सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करूँगा।
अगर कोई टॉपिक ऐसा है जो कि आपको परेशान करता है, जिसके ऊपर आपको एक डिटेल डिस्कशन चाहिए, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं, ठीक है। अगली वीडियो देखते हैं। अगली वीडियो भी हमारी मैक्रो इकॉनमी से जुड़ी हुई है। इंडस्ट्री ने, क्योंकि अब बजट पेश होने वाला है फेब फरवरी के अंदर, तो उसका जो प्रोसेस है प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। तो बजट के लिए इंडस्ट्री कुछ डिमांड्स कर रही है। इंडस्ट्री कह रही है कि जो लोगों के ऊपर आज की डेट में टैक्स का बर्डन है, वो टैक्स का बर्डन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया है, और टैक्स बर्डन इंक्रीज होने की वजह से लोगों की परचेजिंग पावर कम हो रही है। परचेजिंग पावर कम हो रही है तो they are demanding less goods, they are demanding less goods. तो अगर हमें अपनी डोमेस्टिक मार्केट के अंदर डिमांड को फिर से रिवाइव करना है तो हमें उनके ऊपर से इस टैक्स बर्डन को रिड्यूस करना होगा। And this is what the industry is also asking the government to do. एक और चीज़ जो इंडस्ट्री ने पॉइंट आउट किया वो ये है कि क्योंकि आज की डेट में इंडिविजुअल के ऊपर इनकम टैक्स बहुत ज़्यादा हाई हो गया, तो जो लोग सोल प्रोप्राइटर होते हैं, सोल प्रोप्राइटर जो भी बिजनेस करते हैं वो सोल प्रोप्राइटरशिप के ऊपर इनकम टैक्स स्लैब के अकॉर्डिंग ही पैसा देते हैं। इनकम टैक्स बहुत हाई हो गया और कॉर्पोरेट टैक्स जो है उसको इंडिया लो कर रही है। कॉर्पोरेट टैक्स रेट अगर हम देखें तो अराउंड 25% के आसपास आता है, और अगर कोई सोल प्रोप्राइटर है तो उसके ऊपर जो इनकम टैक्स पूरा का पूरा लग जाता है वो अराउंड 42% के आसपास हो जाता है। तो जितने भी सोल प्रोप्राइटर थे वो अब क्या कर रहे हैं, वो अपने आप को कॉर्पोरेट टैक्स के अंडर लाने के लिए अपनी सोल प्रोप्राइटरशिप को कंपनीज के अंदर चेंज कर रहे हैं। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रख सकते हैं कि अगर इनकम टैक्स हाई होगा या फिर डिस्पैरिटी होगी between corporate tax and income tax, तो उस केस में ज़्यादा सोल प्रोप्राइटर्स कंपनीज के मॉडल की तरफ शिफ्ट करने लग जाएंगे, ठीक है। तो एक तो डिमांड याद रखनी है। डिमांड क्या है कि इंडस्ट्री चाहती है टैक्स बर्डन कम हो ताकि लोग ज़्यादा चीज़ों को परचेज कर पाए, क्योंकि इंडस्ट्री काम करती है on the principle of profit. वो कोई भी चीज़ सिर्फ तभी प्रोड्यूस करती है जब उस चीज़ की डिमांड होती है। अगर लोग ही चीज़ों की डिमांड नहीं करेंगे तो इंडस्ट्री अपनी इन्वेस्टमेंट को विदहोल्ड करके रखेगा, वो इन्वेस्ट नहीं करना चाहेगा इकॉनमी के अंदर, वो पहले वेट करता है डिमांड की। तो इसलिए ये वाली आपको न्यूज़ देखने को मिल रही है। मैं शायद इस न्यूज़ के स्टार्टिंग में बोल गया था कि अगली वीडियो में देखते हैं, वो एक्चुअली में था अगली न्यूज़ में देखते हैं, वो गलती से वीडियो निकल गया। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं अब। अगली न्यूज़ ये है कि इंडिया के अंदर बैंक्स ने लगभग 10 लाख करोड़ के जो एनपीएस थे, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स थे, लोन्स थे, उन लोन्स को राइट ऑफ कर दिया है। उन लोन्स को राइट ऑफ कर दिया। पिछले पाँच सालों के अंदर 10 लाख करोड़ के लोन्स राइट ऑफ किए गए हैं। राइट ऑफ का क्या मतलब होता है? क्या राइट ऑफ करने के बाद बैंक्स इन लोन्स की रिकवरी नहीं करती? बैंक्स इन लोन्स की रिकवरी करने की कोशिश करती रहती है, लेकिन राइट ऑफ का क्या मतलब है? जब भी किसी बैंक के पास एनपीएस इंक्रीज होते हैं तो उसको प्रोविजनिंग करनी होती है। प्रोविजनिंग क्या है? प्रोविजनिंग बेसिकली एक तरह से आप क्वेश्चन की तरह समझिए कि बैंक क्या करती है, बैंक कभी भी कोई लोन देती है तो मान लीजिए सौ रुपये का लोन दिया और उसको उम्मीद है कि ये पूरा का पूरा सौ रुपये का लोन वापस आ जाएगा, तो वो अपने पास एक अलग बक्से के अंदर इस सौ रुपये के लोन के पीछे एक रुपया डाल के रखती है। इसका ये एक रुपया क्यों डाला हुआ है बैंक ने? ये इसलिए डाला है कि ये जो लोन है ये काफ़ी सेफ है, इसके वापस आने के बहुत ज़्यादा चांस है। अगर बाई चांस ये वापस नहीं आया तो एक या दो रुपये वापस नहीं आएंगे, तो हम ऑलरेडी अपने बक्से के अंदर ये एक रुपया डाल के रखते हैं ताकि फ्यूचर में हमें ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए। एक क्वेश्चन की तरह उन्होंने रख लिया। वहीं पर उन्होंने सौ रुपये विजय माल्या को दिए हुए थे। उन्हें ये लगा बैंक को कि इसको सौ रुपये तो दे दिए, लेकिन इससे लोन वापस आने के चांसेस बहुत ही कम है, लगभग ना के बराबर है। तो अगर वो ऐसे इंसान को जो कि बहुत ही ज़्यादा रिस्की है उसको लोन देते हैं तो उस केस में वो ज़्यादा पैसे अपने बक्से के अंदर डाल के रखेंगे कि अगर आगे ये लोन वापस नहीं आया तो हमने ऑलरेडी अपनी प्रोविजनिंग कर रखी है कि लोन नहीं आ रहा। तो इसीलिए जब लोन दिया जाता है, लोन को कहा जाता है बैंक्स का एसेट। जब ये लोन 90 डेज तक इस लोन का या तो प्रिंसिपल या फिर इंटरेस्ट या फिर दो, दोनों ही चीज़ें वापस नहीं आती, तो बैंक ये कहने लग जाता है कि हमारा जो एसेट है, हमारा asset is not performing for for us, तो इसीलिए इसको एनपीएस कहने लग जाते हैं। अब अगर लोन परफॉर्म नहीं कर रहा तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि उसका रिस्क इंक्रीज हो गया। जैसे जैसे लोन्स का रिस्क इंक्रीज होता है वैसे वैसे बैंक्स को अपनी प्रोविजनिंग इंक्रीज करनी पड़ जाती है, बैंक्स को अपनी प्रोविजनिंग इंक्रीज करनी पड़ जाती है। ठीक है, तो अगर बैंक्स के पास ढेर सारे एनपीएज होंगे तो इसका मतलब यह है कि उनका ढेर सारा रिस्क है, तो इसीलिए उनकी प्रोविजनिंग रिक्वायरमेंट भी बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाती है। राइट ऑफ के अंदर क्या किया जाता है? राइट ऑफ के अंदर बैंक्स इन एनपीएस को अपनी बैलेंस शीट से हटा देती है। राइट ऑफ का मतलब ये नहीं है कि बैंक कोई एफर्ट नहीं करेगी इन लोन को वापस लेने का। राइट ऑफ का मतलब ये नहीं है कि लोन को माफ़ कर दिया गया है। लोन माफ़ नहीं किया गया, लोन को रिकवर करने की कोशिश होगी, सिर्फ अपनी बैलेंस शीट से इनको हटा दिया ताकि बैंक्स को ताकि बैंक्स को प्रोविजनिंग ना करनी पड़े। बैंक्स इनको अपनी बैंक्स इसको कैसे दिखाएगी? बैंक्स इसको दिखाएगी कि ये जो पैसे हैं ये पैसे हमारे लॉस हो चुके हैं, ये पैसे हमारे लॉस हो चुके हैं। अब जो पैसा लॉस ही हो चुका है उसके लिए हम क्या ही प्रोविजन करके रखें। ठीक है, अब राइट ऑफ करने का एक और बेनिफिट होता है। एक बेनिफिट तो आपने देख लिया कि बैंक को कम प्रोविजनिंग करनी पड़ेगी। दूसरा बेनिफिट क्या है? दूसरा बेनिफिट ये होता है राइट ऑफ करने का कि बैंक्स को जब बैंक्स अपना टैक्स पे करेंगे तो बैंक्स अपना टैक्स पे करते हैं प्रॉफिट के ऊपर, जितना भी बैंक्स को प्रॉफिट हो रहा है तो उस प्रॉफिट में से वो अपनी इस प्रोविजनिंग को एक्सपेंस की तरह माइनस कर सकते हैं और फिर जो सम आएगा सिर्फ उसके ऊपर टैक्स पे करेंगे। यानी कि जब भी वो राइट ऑफ करते हैं लोन्स को तो उनके जो टैक्स लाइबिलिटी है, टैक्स लाइबिलिटी रिड्यूस हो जाती है। तो पिछले पाँच सालों के अंदर बैंक्स ने अपने ढेर सारे एनपीओज को राइट ऑफ किया है। ठीक है, तो एक तो टर्म होती है राइट ऑफ और दूसरी होती है वेव ऑफ। वेव ऑफ का मतलब होता है कि लोन पूरी तरह से माफ़ ही कर दिया, जिस भी इंसान ने उधार लिया था अब उस इंसान से उधार वापस लेने की कोई भी एफर्ट नहीं किए जाएंगे। ठीक है, राइट ऑफ के अंदर एफर्ट करते रहेंगे, अगर वापस आ गया तो बहुत अच्छा, नहीं वापस आया तो फिर उस केस में तो वो रिटर्न ऑफ है ही बैलेंस शीट से। ठीक है, तो ये राइट ऑफ किया जाता है to clean up the balance sheet. इसके अंदर अपनी बुक्स में से अपनी बुक्स में से वो लोन्स को दिखाना बंद कर देते हैं। इससे जो बैंक्स ने अपनी प्रोविजनिंग के अंदर पैसा रखा हुआ था वो पैसा जो है वो फ्री हो जाता है। दूसरा, टैक्स लाइबिलिटी जो है वो टैक्स लाइबिलिटी कम हो जाती है।
अगली हमारी न्यूज़ है, आरबीआई ने एक कंसर्न शो किया है और कंसर्न क्या है कि इंडिया के अंदर डिपॉजिट की ग्रोथ रेट काफ़ी स्लो हो रही है। देखिए जो भी बैंक्स होते हैं, बैंक्स क्रेडिट किस बेसिस पर देते हैं, बैंक्स के पास जिन भी लोगों के पास सरप्लस मनी होता है they would deposit their money with banks. ये जो डिपॉजिट है ये बैंक्स के ऊपर लाइबिलिटी होता है because banks have to return this money. फिर उसके बाद बैंक्स, बैंक्स के बाद ढेर सारे डिपॉजिट आ रहे हैं, जितने डिपॉजिट आ रहे हैं उन्हीं डिपॉजिट का certain percentage they give out as loans, और ये जो लोन्स होते हैं इनको एसेट के रूप में कहा जाता है, ठीक है। तो बैंक्स कितना ज़्यादा लोन दे सकते हैं इट डिपेंड्स ऑन डिपॉजिट्स। तो अगर डिपॉजिट इंक्रीज होगा तो उनकी लोन देने की कैपेसिटी जो है वो भी इंक्रीज हो जाएगी, लेकिन इंडिया के अंदर डिपॉजिट ज़्यादा इंक्रीज नहीं हो रहे। अब इंक्रीज ना होने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं? पहला तो ये कि इंडिया के अंदर हो सकता है लोगों की बैंकिंग हैबिट्स ही ना हो, लोग अपने पैसे को सरप्लस मनी को बैंक में जमा ही ना कराते हो, तो उस केस में बैंक के अंदर डिपॉजिट कम हो जाएगा। दूसरा कारण क्या हो सकता है? दूसरा कारण जो एकदम ही एविडेंट है, that is increase in inflation. Because of high inflation the purchasing power of people have reduced, और अब लोगों को ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ते हैं just to fulfil their basic necessities. तो क्योंकि इन्फ्लेशन है इसलिए लोगों के पास कम पैसा है, कम पैसा है तो वो कम पैसे को ही बैंक में जमा कर पा रहे हैं। तीसरा, तीसरा क्या हो सकता है, मेरे पास सौ रुपये हैं, अब सौ रुपये से सौ रुपये से मैं बैंक में डिपॉजिट कर दूं और बैंक में जब मैं डिपॉजिट करता हूं मेरे को ब्याज मिल रही है इसके ऊपर लेट से चार परसेंट की। वहीं पे मेरे पास सौ रुपये हैं और मेरे को दिखाई दे रहा है कि अगर मैं इन सौ रुपयों को मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करूं और मार्केट के अंदर मेरे को रिटर्न मिल रही है छः परसेंट की, तो मैं सौ रुपये को बैंक में डिपॉजिट करूंगा या फिर शेयर्स खरीदूंगा या मार्केट में कहीं और इन्वेस्ट करूंगा। Obviously I am I am going to go for this higher profit, तो फिर मैं यहाँ पे जाने लगूंगा। तो बैंक्स के अंदर डिपॉजिट और कब कम हो सकते हैं, वो कम हो सकते हैं जब बैंक्स का डिपॉजिट लोअर है और लोग जो हैं वो दूसरे एवेन्यूज देख रहे हैं इन्वेस्टमेंट के। चौथा कारण हो सकता है कि हमारा जो फाइनेंशियल सिस्टम है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, दे आर नॉट इंक्लूसिव, वो दूर दराज के एरिया के अंदर अपनी सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से लोगों को ये जो बेसिक बैंकिंग फैसिलिटीज़ है ये नहीं मिल पा रही हैं। तो ये कुछ कारण हो सकते हैं जो कि एकदम ही ऊपर से दिखाई देते हैं हमें। अब आरबीआई ने जो कंसर्न दिखाया है, आरबीआई ने बैंक से बोला है कि आप नई टेक्नोलॉजी का यूज़ करो, आप लोगों के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करो और अपने डिपॉजिट्स को दोबारा से मोबिलाइज करने की कोशिश करो, ठीक है। ये ग्लोबल हेडविंड्स हैं, इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि आज की डेट में क्या-क्या दुनिया के अंदर चैलेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। एक आरबीआई ने आरबीआई ने एक और बात बोली और वो ये है कि जो डिमांड है इंडिया के अंदर, डिमांड की एक बहुत ही अनइवन प्रोफाइल हमें देखने को मिल रही है, जिसमें अर्बन डिमांड अभी भी रोबस्ट है, अर्बन एरिया के अंदर लोग अभी भी खर्च कर रहे हैं और चीज़ों की डिमांड कर रहे हैं, लेकिन रूरल एरिया से डिमांड जो है वो कम हो चुकी है और रूरल एरिया के अंदर डिमांड को इंक्रीज करने की ज़रूरत है। तो बेसिकली हम क्या, हम इसे एक अनुमान लगा सकते हैं कि अर्बन एरिया में, अर्बन एरिया में हो सकता है कि इनकम।
इनकम गैप ज़्यादा ना आया हो, जो इनकम पहले थी उनकी वो अभी भी है, इसी वजह से वो डिमांड कर पा रहे हैं। लेकिन रूरल एरिया में हमें ये दिखाई देता है because of inflationary pressure and because of post Covid issues, लोगों के जो पैसे हैं, लोगों की जो इनकम है वो अभी तक प्री कोविड लेवल पे नहीं पहुंची है और लोग जो हैं लोगों को ज़्यादा खर्चा करना पड़ा है, जिसकी वजह से रूरल एरिया के अंदर डिमांड जो है वो हमें कम देखने को मिल रही है। एक फैक्ट और, आरबीआई के नवंबर बुलेटिन के अंदर उन्होंने पब्लिश किया कि इंडिया के जो ग्रॉस एनपीएस हैं, ग्रॉस एनपीएस के अंदर हमें रिडक्शन देखने को मिली है और अगर नेट एनपीएस की बात की जाए तो नेट एनपीएस सिर्फ वन परसेंट ऑफ टोटल एसेट्स आज की डेट में है, one percent which is very less. ठीक है, उन्नति स्कीम की बात कर लेते हैं। उन्नति स्कीम क्या है? एमजी नरेगा के अंदर लोगों को सौ दिन का, लोगों का लोगों को सौ दिन का एक आ, काम प्रोवाइड किया जाता था। ठीक है, बेसिकली एक तरह से आप कह सकते हैं एम्प्लॉयमेंट गारंटी है कि लोगों को सौ दिन की रोजगार मिल जाएगा। तो एक चीज़ नोटिस की गई सरकार के द्वारा, और वो चीज़ क्या थी कि अगर कोई इंसान ऐसा है, अगर कोई सी परिवार का कोई इंसान ऐसा है जो कि लगातार एक साल में पूरे सौ दिन एमजी नरेगा के अंदर ही काम कर रहा है, तो इसका मतलब यह है कि उसके पास कोई परमानेंट काम नहीं है, उसको कोई और अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही। तो ऐसे लोगों को ज़रूरत है कि हम ऐसे लोगों को स्किल्स डेवलप करा के कुछ परमानेंट एम्प्लॉयमेंट का इनका फैसिलिटी प्रोवाइड की जा सके। तो इसीलिए उन्नति स्कीम को स्टार्ट किया गया था। उन्नति स्कीम के अंदर क्या किया जाता था, इसके अंदर जो एमजी नरेगा के वर्कर्स होते थे, एमजी नरेगा के वर्कर्स का skill set, skill base upgrade करते थे ताकि वो टेम्परेरी या फिर पार्शियल एम्प्लॉयमेंट से फुल एम्प्लॉयमेंट की तरफ जा सके। इसके अंदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या था? एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यह है कि हाउस होल्ड का कोई भी इंसान जो कि 18 से लेके 45 साल की उम्र में आता हो, जिसने एमजी नरेगा के अंदर 100 दिन तक 100 दिन तक काम किया हो एक साल के अंदर, यानी कि मैक्सिमम डेज तक काम किया उसने एमजी नरेगा के अंदर, तो ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई किया जाएगा और इनकी स्किल्स को अपग्रेड करने के ऊपर काम होगा। ठीक है, तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी लिखी हुई है, 100 दिन एमजी नरेगा में काम किया हो और अडल्ट होना चाहिए 18 से लेके 45 के एज ग्रुप में, यानी कि बच्चा नहीं होना चाहिए और इतना बूढ़ा भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, उन्नति स्कीम के अंदर जब हम उनको स्किल्स डेवलप कर रहे होंगे तो उनकी ट्रेनिंग चल रही है बेसिकली इस टाइम पर, तो ट्रेनिंग के दौरान उनको उतने ही पैसे मिलेंगे जितने एमजी नरेगा के अंदर वेज मिलती है, ताकि उनके पास भी एक इंसेंटिव रहे ये ट्रेनिंग लेने का। गरीब को पैसे चाहिए होते हैं, गरीब कहता है कि मैं ट्रेनिंग, अगर ट्रेनिंग के टाइम पे मेरे पास पैसा नहीं होगा, मुझे आप पैसे नहीं दे रहे होगे, मान लीजिए ट्रेनिंग चल रही है तीन महीने की, तो तीन महीने क्या मैं खाना नहीं खाऊंगा, खाना तो उसको खाना ही है, इसीलिए उसको एमजी नरेगा की जो वेज होती है वही उसी बेस लाइन पर उसको पैसे मिलेंगे। ये जो उन्नति स्कीम है, ये स्कीम आपकी तीन स्कीम्स को बेसिकली पहले तीन स्कीम्स चल रही थी स्किल डेवलपमेंट की, उन स्कीम्स के अंडर ही ट्रेनिंग दिया जाएगा, बस नाम उन्नति कर दिया गया, ठीक है। तो कौन सी स्कीम्स चल रही थी? एक चल रही थी आपकी दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना। तो ये एक प्लेसमेंट लिंक्ड स्कीम है। इसके अंदर क्या किया जाता है, मान लीजिए सौ लोगों को इस स्कीम के अंदर ट्रेनिंग प्रोवाइड की जा रही है, तो ये इंश्योर किया जाता है कि कम से कम सेवेंटी परसेंट लोग इस ट्रेनिंग के बाद कम मिनिमम छः हज़ार की सैलरी पे नौकरी पालें, ठीक है। तो अगर सौ लोगों को ट्रेन किया तो सत्तर लोगों को कम से कम छः हज़ार की नौकरी भी इसके अंदर प्रोवाइड की जाती है। फिर उसके बाद रूरल सेल्फ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट कुछ आपके प्रोग्राम चल रहा है, चला रहा है और कृषि विज्ञान केंद्र के अंदर भी प्रोग्राम चला रहा है। उन्नति स्कीम जब से लॉन्च हुई है, उन्नति स्कीम की परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा खास नहीं रही, जिसकी वजह से ये न्यूज़ में था। इसकी परफॉर्मेंस 20% टारगेट को भी अचीव नहीं कर पा रही है, 20% टारगेट भी हमें अचीव होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, तो इस वजह से ये स्कीम में थी, न्यूज़ में थी स्कीम। अब हम एमजी नरेगा की भी थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं कि आखिर एमजी नरेगा स्कीम क्या-क्या कहती है। 2005 में मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने ये स्कीम स्टार्ट की थी एमजी नरेगा के नाम से। इसके अंदर क्या होता था, कोई भी रूरल हाउस होल्ड का, रूरल हाउस होल्ड का कम से कम एक अडल्ट, ठीक है, रूरल हाउस होल्ड के कम से कम एक अडल्ट को साल में 100 दिन का एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना होगा इस स्कीम के अंदर। ये जो है, ये जो आपका प्रोग्राम है जिसमें 100 दिन की एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड की जा रही है, this employment is demand driven, यानी कि जिसको भी, मतलब रूरल हाउस होल्ड में कोई भी अडल्ट मेंबर अगर उसको नौकरी नहीं मिल रही है और वो जाके डिमांड करता है that I need some work, तो उसको विद इन फिफ्टीन डेज, पंद्रह दिनों के अंदर ही ये काम प्रोवाइड करना पड़ेगा 100 दिनों का। इसके अंदर जो वेजेस प्रोवाइड की जाएंगी वो वेजेस मिनिमम वेजेस एक्ट 1948 के अंदर जो मिनिमम वेजेस हैं उसके अकॉर्डिंग ही प्रोवाइड की जाएंगी। इसके साथ साथ जितने भी लोगों को एम्प्लॉयमेंट हो रही है उसमें वन थर्ड एम्प्लॉयमेंट वीमेन को दी जाएगी। एमजी नरेगा एक ऐसी स्कीम है जिसकी वजह से रूरल एरिया के अंदर we saw an increase in wages. क्यों? क्योंकि मिनिमम वेजेस के अंदर जो ये लोग थे, इन लोगों को 100 दिन का एम्प्लॉयमेंट मिल रहा था जिसमें वो मिनिमम वेजेस ले रहे थे। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे ले लेता हूँ कि रूरल एरिया के अंदर अगर यही लोग किसी दूसरी जगह पे किसी और इंसान के साथ काम कर रहे होते तो इनको वेज मिल रही है लेट से बीस रुपए की या पचास रुपए की मान लेते हैं, ठीक है, इनको पचास रुपए की वेज मिल रही है। लेकिन अगर ये एमजी नरेगा में काम करते हैं, एमजी नरेगा के अंदर इनको वेज मिल रही है लेट से सेवेंटी रुपीज़ की, सत्तर रुपये ज़्यादा मिल रहे हैं, तो ये इंसान प्रेफर करेंगे टू वर्क here. तो इसीलिए क्योंकि जो लेबर है, लेबर को एक अपॉर्चुनिटी मिल गई, एक ऑप्शन मिल गया टू अर्न मोर, इसीलिए लोगों ने क्या करना चालू कर दिया, लोगों को ज़्यादा वेजेस देनी पड़ी ताकि ये जो लेबर है ये लेबर उनके साथ भी काम करती रहे। तो एमजी नरेगा ने रूरल एरिया के अंदर लोगों को, लोगों की वेजेस इंक्रीज करने में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम प्ले किया है। पंद्रह दिन के अंदर इसमें काम प्रोवाइड करना होता है, मिनिमम वेजेस एक्ट के अंदर ये, अ, अ, जो वेजेस हैं वो प्रोवाइड की जाती हैं। इसके साथ साथ एमजी नरेगा के अंदर जो काम इनको प्रोवाइड किया जाता है, fifty percent of that work, fifty percent of that work is undertaken On the recommendation of Gram Sabha. तो ग्राम सभा 50 परसेंट काम को चूज करती है और उनकी रिकमेंडेशन पे ही ये 50 परसेंट काम किया जाता है। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो सेबी से जुड़ी हुई है। मार्केट के अंदर जो रूमर्स होती हैं उसकी वजह से शेयर प्राइसेस के अंदर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट आ जाता है। इन रूमर्स को इन रूमर्स को ख़त्म करने के लिए सेबी ने एक प्लान बनाया। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, एक बार आप रीड कर लेंगे तो उससे भी काम चल जाएगा, नहीं तो जितना बता रहा हूँ सिर्फ उतना ही याद रखिए। आज की डेट में एक इशू ये आ गया है, पहले क्या होता था, पहले कोई भी कंपनी है जिसके पब्लिक शेयर्स हैं, ठीक है, अब ये कंपनी जब कोई इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करती है उसके बाद इस इंफॉर्मेशन का इस कंपनी के शेयर्स के प्राइसेस के ऊपर असर देखने को मिलता है। लोग या तो शेयर्स को ज़्यादा खरीदते हैं तो प्राइसेस इंक्रीज हो जाते हैं, या शेयर कम खरीदते हैं जिसकी वजह से मतलब जो ट्रेडिंग है वो कम होने लग जाती है, जिसकी वजह से प्राइसेस कम हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन आज की डेट में क्या हो चुका है, सोशल मीडिया की वजह से किसी भी कंपनी के बारे में कोई भी रूमर स्टार्ट कर दो, रूमर स्टार्ट कर दो और इस रूमर के बेसिस पर ही लोग क्या करने लग जाते हैं, शेयर को शेयर्स के ट्रेडिंग करनी चालू कर देते हैं। इसकी वजह से कई लोगों को काफ़ी ज़्यादा लॉस भी हो जाता है। तो इसीलिए सेबी ने जो कंपनीज हैं उन कंपनी से कहा है कि अगर आपकी कंपनी से जुड़ी हुई कोई भी रूमर्स होती है तो उन रूमर्स को जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी या तो बता दो कि ये रूमर्स ट्रू हैं, या फिर ये बता दो कि ये रूमर्स बिल्कुल ही बेसलेस हैं, ताकि लोगों का नुकसान ना हो, रूमर के बेसिस पर कोई भी ट्रेडिंग ना कर पाए, ठीक है। तो सोशल मीडिया की वजह से डिजिटल जो प्लेटफॉर्म्स हैं उसकी वजह से ये एक सिचुएशन हमारे सामने आ रही है जिसको टैकल करने की ज़रूरत है। इसके साथ साथ सेबी ने यह भी कहा है कि अगर कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन होती है जो कि मतलब मान लीजिए कोई मीटिंग हुई है, मीटिंग में अभी फैसला नहीं हुआ या फिर फैसला हो गया उसके बाद इस इन्फॉर्मेशन को पब्लिक करना है आफ्टर टू डेज, ठीक है, तो दो दिन का गैप होगा। अब इसी गैप के दौरान ये जो इन्फॉर्मेशन है ये इन्फॉर्मेशन लीक हो जाती है सोशल मीडिया पे और लोग जो हैं ट्रेडिंग करने लग जाते हैं। तो सेबी कहता है कि एक तो इस चीज़ के ऊपर रोक लगनी चाहिए, ये भी एक तरह की इंसाइडर ट्रेडिंग जैसे ही दिखाई दे रहा है। दूसरा कि अगर कोई इन्फॉर्मेशन लीक हो गई है आपकी तो जल्दी से जल्दी आप पब्लिक अनाउंसमेंट भी कर दीजिए उस इन्फॉर्मेशन की, ठीक है, ताकि सबको ये पता चल जाए कि इन्फॉर्मेशन सही है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, मेरे को दिखाई नहीं देता कि किस तरह इसमें प्री में या मेंस में क्वेश्चन बन सकता है, बट फिर भी न्यूज़ में था, so that is why I have covered it here. ये आपके राइट ऑफ और वेव ऑफ के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं वही चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी ये बता चुका हूँ। इसके अलावा जो एक न्यूज़ हमें देखनी है वो है petroleum natural gas regulatory body ने नेचुरल गैस नॉर्म्स को अमेंड करने की बात कही है, उनको अमेंड किया है ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर को ज़्यादा ग्रोथ दी जा सके। इंडिया के अंदर हम चाहते हैं कि जो हमारी नेचुरल गैस है, नेचुरल गैस की इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो, और इंफ्रास्ट्रक्चर कब डेवलप होगा, जब नेचुरल गैस की मार्केट के अंदर इन नेचुरल गैस की जो मार्केट है वो मार्केट इंप्रूव होगी। तो इन दोनों चीज़ को इंप्रूव करने के लिए अभी petroleum and natural gas regulatory board ने अपनी तीन रेगुलेशंस के अंदर कुछ चेंजेस लेके आए हैं, और वो चेंजेस किन किन रेगुलेशंस के अंदर आए हैं, एक चेंजेस आया आपके टैरिफ रेगुलेशन के अंदर, दूसरा चेंज आपके ऑथराइजेशन के ऊपर, और तीसरा चेंज आया आपकी कैपेसिटी के ऊपर। तो इन तीन रेगुलेशन को चेंज करके मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम चाहती है, ministry of petroleum and natural gas चाहती है कि इंडिया के अंदर एक यूनिफाइड टैरिफ लग जाए। पहली चीज़ कि जो जिन प्राइसेस पर नेचुरल गैस सप्लाई होती है वो पूरे इंडिया में एक यूनिफाइड रेट पर होनी चाहिए, ठीक है, तो यूनिफाइड टैरिफ होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये क्या चाहती है, जो फार फ्लंग एरिया है, नेचुरल गैस को एकदम फार फ्लंग एरिया के अंदर भी सप्लाई करने के लिए पाइपलाइंस लगें, और पाइपलाइन लगाने के लिए हमें इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है, ठीक है। और इंडिया का तीसरा सपना जो कि बहुत ही बड़ा सपना है, और वो सपना है कि हम चाहते हैं one nation one grid one tariff, ठीक है, ये हमारा सपना है। तो जो भी आपके रीजनल डिफरेंसेस हैं टैरिफ के अंदर, वो सबके सब एलिमिनेट करना चाहते हैं इन रेगुलेशंस के अंदर चेंजेस करके। रेगुलेशन की बहुत ज़्यादा आपको डिटेल जानने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप ये याद रखेंगे कि जो नेचुरल गैस है, नेचुरल गैस के ऊपर हमारी गवर्नमेंट जो है वो खासा ध्यान दे रही है। नेचुरल गैस में आज की डेट में दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि नेचुरल गैस को फार फ्लंग एरिया के अंदर अभी तक पहुंचाया नहीं जा रहा है, और दूसरा एक यूनिफाइड टैरिफ हमारे देश के अंदर देखने को नहीं मिलता नेचुरल गैस का। तीसरी दिक्कत है कि नेचुरल गैस की पाइपलाइन का इंफ्रास्ट्रक्चर पूरी तरह डेवलप नहीं है, नेचुरल गैस की जो मार्केट है वो मार्केट डेवलप नहीं है। मार्केट डेवलप नहीं होगी तो चीज़ों की डिमांड नहीं होगी, और चीज़ों की डिमांड नहीं है तो इसके ऊपर प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्ट नहीं करेगा। तो इसीलिए PNGRB की ये जो अमेंडमेंट है, they will try to tackle all these issues through these amendments, ठीक है, ये अमेंडमेंट की जा रही है। इसके साथ साथ एक सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के बारे में भी हम देखते हैं। सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, जिसको हम CGD नेटवर्क के नाम से भी जानते हैं, ये जो CGD नेटवर्क है इसके अंदर हम एक नेटवर्क कनेक्ट नेटवर्क बनाना चाहते हैं, एक नेटवर्क बिछाना चाहते हैं, एक जाल बिछाना चाहते हैं इंटरकनेक्टेड पाइपलाइंस का, कि ढेर सारी पाइपलाइंस हैं जो कि आपस में जुड़ी हुई हैं और इन पाइपलाइंस के थ्रू हम सप्लाई करने करना चाहते हैं नेचुरल गैस। ये नेचुरल गैस के चार सेगमेंट्स को टारगेट किया जा रहा है। चार सेगमेंट कौन से हैं? पहला तो है आपका compressed natural gas. Compressed natural gas जो है वो मेजरली यूज़ की जाती है आपके ऑटो फ्यूल की तरह, ऑटोमोबाइल के फ्यूल्स की तरह। तो ये हमारे ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर के अंदर फ्यूल प्रोवाइड करने की कोशिश करेगा। फिर जो दूसरा सेगमेंट है, दूसरे सेगमेंट में हम तीन अलग अलग सेक्टर्स के अंदर पाइप्ड नेचुरल गैस प्रोवाइड करना चाहते हैं। पाइप्ड नेचुरल गैस जो कि आपके घरों के अंदर कुकिंग के लिए यूज़ होती है, तो आपकी डोमेस्टिक सप्लाई वो पाइप नेचुरल गैस के थ्रू हो, कमर्शियल सप्लाई और आपकी इंडस्ट्रीज को सप्लाई, ठीक है। तो इन चार सेगमेंट को टारगेट करते हुए एक इंटरकनेक्टेड नेटवर्क बनाया जाएगा piped supply of natural gas का, ठीक है। हमारा इंडिया के अंदर टारगेट ये है कि हम प्रेजेंटली केवल 6% अपनी एनर्जी नेचुरल गैस से लेते हैं। अगर दुनिया में देखा जाए तो नेचुरल गैस से 24% एनर्जी ली जाती है। तो इंडिया चाहता है कि ये 6% से हम इंक्रीज करके लगभग 15% के आसपास तक पहुंच गए, पहुंच जाएं। इंडिया के अंदर ये चारों के चारों सेगमेंट में नेचुरल गैस का इतना इस्तेमाल हो कि बाय 2030, बाय 2030 नेचुरल गैस से 15% एनर्जी की कंजम्पशन होने लग जाए, ठीक है।
तो ये भी आपको सिटी कैश डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क याद रखना है। हमारी अगली न्यूज़ ओएनडीसी से डील करती है। ओएनडीसी है आपका open network for digital commerce, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है जो कि इंडिया के अंदर लिया जा रहा है। ओएनडीसी के अंदर क्या होगा, देखिए अगर आप अमेजॉन की ऐप ओपन करते हैं, ठीक है, तो आप अमेजॉन के बायर बन चुके हैं, ठीक है, आप अमेजॉन से खरीदना चाहते हैं चीज़। अमेजॉन की ऐप जब आप ओपन करेंगे तो इसके ऊपर आपको सिर्फ वही प्रोडक्ट्स दिखाई देंगे जो कि अमेजॉन के सेलर्स आपको बेचना चाहते हैं, ठीक है। मान लीजिए आप प्रोडक्ट लेना चाहते हैं कॉम्ब, तो अमेजॉन का जो सेलर है वही उसी के ही कॉम्ब आपको दिखाई देंगे। आपको नहीं पता कि फ्लिपकार्ट पे कितने का मिल रहा है। अगर कोई स्मॉल स्मॉल डिजिटल रिटेलर है, मतलब हो सकता है कि आपके आसपास की कोई बनिया की दुकान हो और उसने अपनी कोई वेबसाइट बना रखी हो, कोई ऐप बना रखी हो, आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। क्यों? क्योंकि इस इंसान को कम्पीट करना पड़ रहा है अमेजॉन के साथ, फ्लिपकार्ट के साथ, मिंत्रा के साथ, तो इसकी ऐप उतनी ज़्यादा विजिबल नहीं होगी जितनी कि अमेजॉन और मिंत्रा इन सब की ऐप होती है, ठीक है। तो जो एज अ बायर अगर आप एक प्लेटफॉर्म को यूज़ कर रहे हैं तो आप उसी प्लेटफॉर्म के सेलर्स को देख सकते हैं। आपका जो ये बाइंग एक्सपीरियंस है ये बहुत ही ज़्यादा प्लेटफॉर्म सेंट्रिक हो चुका है, प्लेटफॉर्म सेंट्रिक हो चुका है। प्लस ये जो आपकी, ये जो हमारी इंडिया के अंदर रिटेल, डिजिटल रिटेल स्पेस है, ये डिजिटल रिटेल स्पेस छोटे रिटेलर्स के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं रहेगी, क्योंकि छोटे रिटेलर्स को बहुत बड़े-बड़े प्लेयर्स के साथ कम्पीट करना पड़ता है। तो इसीलिए भारत की सरकार ने एक open network for digital commerce का पायलट ऑलरेडी स्टार्ट कर रखा है। इसके अंदर क्या है, इसके अंदर जितने भी ये प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि डिजिटली कॉमर्स, ई कॉमर्स की फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, इनसे बोला जाएगा कि वो इस प्लेटफॉर्म के ऊपर रजिस्टर कराएं। रजिस्टर कराने के बाद जो बायर होगा, मान लीजिए इन तीन प्लेटफॉर्म ने अपने आप को ओएनडीसी पे रजिस्टर करा लिया वॉलंटरी, ये मैंडेटरी नहीं है, ये वॉलंटरी है रजिस्ट्रेशन कराना, इन्होंने रजिस्टर करा लिया। अब कोई बायर अमेजॉन की ऐप खोलता है और उसके ऊपर कंघी देखता है, कॉम्ब देखता है, तो उसको क्योंकि अमेजॉन ओएनडीसी पे रजिस्टर करा चुका है, तो जितने भी बाकी प्लेटफॉर्म्स जो कि ओएनडीसी पे रजिस्टर्ड होंगे उनके भी प्राइसेस और उनकी भी जो ऐड है, ऐड नहीं कहेंगे, उनके भी जो सर्च रिजल्ट्स हैं वो सर्च रिजल्ट दिखाने लग जाएगा। तो आपने ऐप किसकी खोल रखी है, ऐप भले ही आपने अमेजॉन की खोली है, लेकिन अब आपका बाइंग एक्सपीरियंस प्लेटफॉर्म सेंट्रिक नहीं रहा। तो ये कहा जा रहा है ONDC is a big efforts towards democratizing democratizing online retail space, e commerce space, ठीक है। तो ये आपका ओएनडीसी है। ओएनडीसी के बारे में आप याद रखेंगे कि ये एग्रीगेटर नहीं है। एग्रीगेटर का क्या मतलब होता है, जैसे कि अगर मैं एग्जांपल लेता हूँ ओला, ऊबर का, अमेजॉन का, तो वो एक एग्रीगेटर की तरह काम कर रहे हैं। ऊबर का एग्जांपल ले लेते हैं। ऊबर क्या है, ये एक प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर सारे टैक्सी वालों ने अपने आप को रजिस्टर करा रखा है, जिसके ऊपर सभी जिनको टैक्सी चाहिए उन उन्होंने एज अ यूजर अपने आप को अपना अकाउंट बना रखा है, ठीक है। अब अगर मुझे टैक्सी चाहिए होती है, पहले क्या होता था, मुझे टैक्सी चाहिए होती थी तो मैं उस चौक पे जाता था जहाँ पे सारे टैक्सी वाले खड़े होते थे। मैं उन टैक्सी वालों से बात करता था कि मुझे डेस्टिनेशन यहाँ पे जाना है, कौन चलेगा, ठीक है। अब मैं चौक पे नहीं जाता, मैं अपने मोबाइल में ऊबर की ऐप खोलता हूँ और उस ऐप पे जितने भी टैक्सी वाले होते हैं, ठीक है, जैसे ही मैं अपनी डेस्टिनेशन डालता हूँ, जो भी सबसे पास में टैक्सी वाला होगा उसके पास नोटिफिकेशन चली जाती है कि किसी इंसान को कहीं जाना है, क्या आप ले जाओगे? वो नहीं लेके जाता तो दूसरे से पूछा जाता है, वो नहीं लेके जाता तो तीसरे से पूछा जाता है। ये सारा का सारा काम ऊबर करती है, ऊबर की ऐप करती है और हमारे पास डायरेक्टली हम हमारे लिए जो भी ड्राइवर अलॉट होता है वो आता है, हम उसमें बैठ के चले जाते हैं। तो इस प्लेटफॉर्म ने क्या किया है, इस प्लेटफॉर्म ने सभी कैब ड्राइवर्स को एग्रीगेट कर दिया है ऑन अ सिंगल प्लेटफॉर्म। अब हमें सिर्फ एक क्लिक करना है और बाकी हमारी डेस्टिनेशन के अकॉर्डिंग जो भी सूटेबल अवेलेबल ड्राइवर होगा वो हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अमेजॉन क्या करता है, अमेजॉन कहता है कि जितने भी सेलर्स हैं come and register on my platform, ठीक है। अब वो रजिस्टर करेगा, अमेजॉन ये इंश्योर करता है कि वो सारे जीएसटी या फिर जो भी कंप्लायंसेज हैं वो सब फुलफिल करे। अब हमें कुछ भी खरीदना है तो हम मार्केट में जाने के बजाय अमेजॉन की ऐप पे जाते हैं, चीज़ों को सर्च करते हैं और हमारे पास सर्च रिजल्ट आ जाते हैं। ये एग्रीगेटर्स होते हैं। लेकिन ONDC is not an aggregator. ONDC aggregator नहीं है, वो एग्रीगेटर का काम नहीं कर रहा, वो सिर्फ एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है जिसके ऊपर ये वॉलंटियरली रजिस्टर कर देंगे और जितनी भी कंपनी वॉलंटियरली रजिस्टर करेंगी वो सारी की सारी कंपनी एक तरह से लिंक हो जाएंगी, ठीक है, एक तरह से उनके लिंक करने का ये काम कर देगा। और इसको कौन आ, वो करेगा इम्प्लीमेंट, इसको इम्प्लीमेंट करेगी क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया और इसको रन किया जाएगा on similar lines of UPI, unified payments interface जो इंडिया के अंदर यूज करते हैं उसी सिमिलर लाइंस के ऊपर क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया इसको रन करने वाली है। तो ओएनडीसी के बारे में आपको ये चीज़ें याद रखनी है क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है और यहाँ से आप उम्मीद कर सकते हैं कि क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अगली न्यूज़ हमारी है लिथियम से जुड़ी हुई, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मटेरियल बन चुका है आज की डेट में। लिथियम एक ऐसा मेटल है जो कि दुनिया में सबसे लाइट है, सबसे लाइटेस्ट मेटल है जो कि सॉलिड भी होता है, lightest solid metal, lightest solid metal होता है। और मेजरली लिथियम आपके एबीसी नेशंस के अंदर पाया जाता है। एबीसी आपके अर्जेंटीना, बोलिविया एंड चिले। तो अगर आप साउथ अमेरिका का मैप देखेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरह से ये तीन नेशन दिखाई दे देंगे, ठीक है। ये एक तरह का ट्रायंगल बन रहा है, तो इसीलिए इन तीन देशों को हम लिथियम ट्रायंगल के नाम से भी जानते हैं। इस ट्रायंगल में आपके यहाँ पे आपको चिली देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको अर्जेंटीना देखने को मिलेगा और ऊपर की तरफ बोलीविया आपको देखने को मिलता है। तो ये हो जाएगा अर्जेंटीना, बोलीविया एंड चिले। तो एबीसी ट्रायंगल के नाम से भी जानते हैं इसको, लिथियम ट्रायंगल के नाम से भी जानते हैं। अब न्यूज़ में ये इसलिए था क्योंकि इंडिया जो है डिपेंडेंट है लिथियम के लिए बाकी देशों के ऊपर। आखिर लिथियम इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों होता जा रहा है? तो आज की डेट में पूरी दुनिया का फोकस है कि हम नॉन रिन्यूएबल एनर्जी से रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की तरफ चलें। रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के अंदर अगर मान लीजिए मैं एक एग्जांपल लेके चलता हूँ, मैं सोलर एनर्जी की बात करता हूँ, तो सोलर एनर्जी में क्या आपके सोलर पैनल लगे हुए हैं, दिन के दौरान वो चार्ज होंगे, ठीक है, चार्ज होने के बाद रात को सनलाइट जब नहीं होगी तब हम इसकी रोशनी को यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो चार्ज हो रहे हैं सोलर पैनल, इससे जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है we need to store that that electricity somewhere, और वो कहाँ पे स्टोर की जाएगी? वो स्टोर की जाएगी लिथियम की बैटरीज के अंदर। तो अब बैटरी बनाने में लिथियम जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चाहे आप अपने फ़ोन की बात कर लें, इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात कर लें, किसी भी चीज़ की बात कर लें, बैटरीज जो है वो आने वाले समय में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और बैटरीज बनाने के लिए लिथियम चाहिए होता है। तो इसीलिए इंडिया जो है वो लिथियम के लिए लिथियम के लिए अपने वो ढूंढ रहा है कि कहाँ कहाँ से वो लिथियम को एक कंसिस्टेंट सप्लाई ले सकता है। आज की डेट में लिथियम जो है सबसे ज़्यादा पाया जाता है एबीसी ट्रायंगल में, अर्जेंटीना, बोलीविया और चिले में। दुनिया का 50% डिपॉजिट जो है वो इन तीन रीजन के तीन देशों के अंदर पाया जाता है। बोलीविया के अंदर सलार डे उयूनी, ये लिखा हुआ है यहाँ पे, सलार डे उयूनी जो है वहाँ पे सबसे मासिव लिथियम डिपॉजिट्स हैं। क्या इंडिया में कहीं पे भी लिथियम नहीं मिलता? इंडिया का पहला लिथियम रिजर्व हमें कर्नाटका के मांड्या डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिल रहा है, मरलागल्ला अल्लाह पटना रीजन के अंदर। ठीक है, यहाँ पे हमें पहला रिजर्व देखने को मिला है। इसके अलावा लिथियम आपके चाइना और ऑस्ट्रेलिया में भी पाया जाता है, इसीलिए चाइना भी जो है वो बैटरी के अंदर काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। अब ये सारी की सारी डिपेंडेंसीज की वजह से इंडिया चाहता है कि वो अर्जेंटीना के साथ, अभी अर्जेंटीना में इंडिया ने अपनी एक टीम भेजी है और ये टीम अर्जेंटीना जाके लिथियम के जो रिसोर्सेज हैं उनको एक्सप्लोर करेगी। ठीक है, अब धीरे धीरे हम क्या करना चाह रहे हैं, हम देशों के साथ ऐसी एंगेजमेंट इंक्रीज कर रहे हैं कि आने वाले समय में हम लिथियम की एक कंसिस्टेंट सप्लाई ले सकें और हमें किसी एक देश स्पेशली चाइना के ऊपर डिपेंडेंट ना होना पड़े। ठीक है, अब ये जो टीम गई है, इस टीम के अंदर ढेर सारे जियोलॉजिस्ट हैं, geologist from Mineral Exploration Corporation India Limited, KABIL, KABIL की फुल फॉर्म है Khanij Bidesh India Limited and Geological Survey of India. KABIL जो है, काबिल अपने आप में एक जॉइंट वेंचर है एमईसीएल का, एमईसीएल का Mineral Exploration Corporation Limited, HCL का एंड नालको का। काबिल को क्यों बनाया गया था? काबिल को इसलिए बनाया गया था कि ऐसे बहुत सारे मिनरल्स हैं जो कि आने वाले समय में हमारे एसेट बन सकते हैं। तो ये जो मिनरल एसेट्स हैं, जैसे कि लिथियम हो गया, कोबाल्ट हो गया, ये विदेश में जाके विदेश में जाके इन एसेट्स को आइडेंटिफाई करे और इनको एक्वायर करने का काम करे। तो इसके लिए खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड बनाया था। खनिज क्यों? क्योंकि हम मिनरल एसेट्स ढूंढना चाहते हैं। विदेश क्यों? क्योंकि ओवरसीज के अंदर ढूंढा जा रहा है। क्यों? और इंडिया क्यों? क्योंकि इंडिया के लिए ढूंढ रहे हैं। ठीक है, कि किस तरह इसको एक्वायर करेंगे हम आने वाले समय के अंदर। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि लिथियम के अंदर हमारी टीम जा रही है, अर्जेंटीना सॉरी अर्जेंटीना के अंदर टीम जा रही है फॉर लिथियम। लिथियम की सिग्निफिकेंस भी आप अच्छे से याद रखेंगे। अच्छा, लिथियम मिलता कहाँ से? लिथियम आपको मिलता है या तो ब्राइन से या फिर माइंड रॉक से। ये फैक्ट आप अच्छे से याद रखेंगे। आ, <clears throat> लिथियम की एक्सट्रैक्शन इसके अंदर दिक्कत क्या आती है? दिक्कत यह है कि जो लिथियम जो पाए जाते हैं, अगर हम नेचुरल फॉर्म में लिथियम को देखते हैं, कोई प्योर लिथियम है अगर, तो ये प्योर लिथियम बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव होता है और इस रिएक्टिविटी की वजह से इसको प्योर फॉर्म के अंदर नहीं पाया जाता। ज़्यादातर लिथियम आपको पाए जाएंगे एक ब्राइन सॉल्यूशन के फॉर्म में। ब्राइन सॉल्यूशन क्या होता है? सॉल्ट के साथ मिक्स्ड, ठीक है, सॉल्ट के साथ मिक्स्ड। तो जो हमने बोलीविया का एक नाम देखा था जिसका नाम है सलार डे उयूनी। सलार डे उयूनी में सलार का मतलब है सॉल्ट फ्लैट। यहाँ जो आपका सॉल्ट पाया जाता है इसी सॉल्ट का एक कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट होता है लिथियम, और इसी से लिथियम को एक्सट्रैक्ट किया जाता है और फिर उसको सेलेबल फॉर्म में कन्वर्ट करके मार्केट में बेचा जाता है, ठीक है। तो प्योर फॉर्म के अंदर लिथियम आपको देखने को नहीं मिलेगा, वो कहीं ना कहीं या तो ब्राइन की फॉर्म में मिलेगा या फिर सॉल्ट के कॉन्स्टिट्यूएंट की फॉर्म में मिलेगा, ठीक है, या किसी और और की फॉर्म में होगा। तो इसीलिए सबसे ज़्यादा जो सॉल्ट आपको, सॉरी, सबसे ज़्यादा लिथियम जो आपको देखने को मिलेगा वो किसी ना किसी सॉल्ट फ्लैट के रीजन में ही देखने को मिलता है। इसके साथ साथ लिथियम की कुछ प्रॉपर्टीज़ आप याद रख सकते हैं। लिथियम एक एल्कली मेटल मेटल है, एल्कली मेटल है। लिथियम हीट और इलेक्ट्रिसिटी को, हीट और इलेक्ट्रिसिटी को बहुत ही अच्छे से कंडक्ट करता है। इसकी कंडक्टिविटी बहुत ही हाई है हीट और इलेक्ट्रिसिटी को लेके। अब इसकी हीट और इलेक्ट्रिसिटी को अच्छे से कंडक्ट कर लेता है, इसकी वजह से इसको ग्लास की मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ किया जाता है, हाई टेम्परेचर लुब्रिकेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ करते हैं। इसके आपके फार्मास्यूटिकल यूज़ भी है लिथियम का, और लिथियम आयन बैटरीज भी इससे बनाई जा सकती हैं, लिथियम आयन बैटरीज भी इससे बनाई जा सकती है, ठीक है। ज़्यादातर जो लिथियम सेलेबल फॉर्म के अंदर जो बेचा जाता है, ये लिथियम आपके लिथियम कार्बोनेट की फॉर्म में होता है, ये लिथियम आपके लिथियम कार्बोनेट की फॉर्म में आपको बेचा जाएगा, ठीक है। तो 20 से लेकर 26 नवंबर की इकोनॉमी की न्यूज़ के अंदर यही चीज़ें जो हमें देखनी है।